मित्रों, एम.ए. उत्तरार्ध की इस व्याख्यानमाला में आपका स्वागत है। दलित विमर्श में हम विभिन्न चरणों से गुजरते हुए पिछले व्याख्यान में दलित साहित्य की कुछ शिल्पगत विशेषताओं के बारे में जानकारी ले रहे थे। आज हम उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए और कोशिश ये रहेगी कि इस शीर्षक को हम पूरा करें। हम दलित साहित्य की भाषा और उसमें उपस्थित होने वाले जो बिंब हैं, जो प्रतीक हैं, जो मिथक हैं, उन पर चर्चा करेंगे। जहाँ तक भाषा का सवाल है, दलित साहित्य पर हमेशा प्रश्न उठते रहे हैं और अक्सर ये आक्षेप लगाया जाता रहा है कि दलित साहित्य की भाषा सही मायने में साहित्यिक नहीं है। तो क्या ये प्रश्न जो उठाया जा रहा है उचित है? देखो, प्रश्न तो कोई भी हो वो उचित हो सकता है, <clears throat> लेकिन जिस बारे में कोई प्रश्न उठाया जाता है वो प्रश्न उन परिस्थितियों के से विचार करके, उन परिस्थितियों पर विचार करके उठाया गया है, बिना सोचे समझे उठाया गया है या किसी पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर के उठाया गया है, इस बात पर निर्भर करता है कि क्या उस प्रश्न का सही जवाब दिया जाना चाहिए या उसको जवाब योग्य माना जाना चाहिए। तो निश्चित तौर पर जो दलित साहित्य है उसमें इतना दम है कि इस बात का जवाब हम दे सकते हैं। जब लोग ये कहते हैं कि दलित साहित्य की भाषा का स्तर वह नहीं है जो कि साहित्य की भाषा का स्तर होना चाहिए, तो हम अब इस पर चर्चा करते हैं। हम ये जानते हैं कि दलित साहित्य जो है उसने संस्कृत निष्ठ जो परंपरागत साहित्यिक भाषा थी, जो काव्यगत शैली थी, जो प्रस्तुतिकरण था, उसको नकार दिया था। और दलित साहित्य की भाषा के लिए हम ये भी कह सकते हैं कि वो एक प्रकार से नकार और विरोध की भाषा है। निश्चित तौर पर जिस समाज को बुरी तरह से दबाया गया हो उसमें विरोध तो होगा। स्प्रिंग की स्थिति होती है, एक सीमा तक दबती है और उसके बाद वो वापस उल्टा बल लगाती है और बल लगाने वाले को फेंक देती है। यहाँ भी तकरीबन तकरीबन वही बात आई।
तो हम दलित जो साहित्यकार हुए हैं, जैसे नेमी शरण है, मोहनदास नेमी शरण जिसको हम कहते हैं, ओम प्रकाश वाल्मीकि है, शोरा सिंह बेचैन है, जयप्रकाश करदम है, सांवलिया आदि है, इन सब की भाषा जो है पूर्ववत, पूर्व के साहित्यकारों से अलग हटकर रही, जो कि स्थापित साहित्यकार हैं या थे। इन्होंने अपनी भाषा को जो जिसे हम कहते हैं दलित साहित्य की भाषा को एक नया, बिल्कुल नया एक विस्तार दिया। क्यों दिया या क्यों हुआ ये विस्तार? हम जानते हैं कि दलित रचनाकार अपने परिवेश से और अपने उस समाज के सरोकारों से बहुत गहराई से जुड़े होते हैं और वे इस जुड़ाव के कारण अपने निजी दुख की तुलना में, अपने निजी दुख की तुलना में समाज की पीड़ा को अधिक महत्व देते हैं। और अक्सर ये आरोप लगता है कि दलित साहित्य में मैं शब्द का अधिक जोर दिया जाता है। साहित्यकार जब कहता है तो मैं, तो यहाँ हम कह सकते हैं कि जहाँ वो मैं शब्द का प्रयोग कर रहा है वो मैं नहीं, असल में वो हम का प्रयोग कर रहा होता है, क्योंकि उस मैं में सबका हम छुपा है और उस मैं के माध्यम से उस पूरे समाज की चेतना को वो प्रकट कर रहा होता है, क्योंकि वो उस दर्द से पूरी तरह से जुड़ा रहता है, इसलिए वो उसका हम भी मैं हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि वो मैं जो है वो असल में मैं में वो सबको हमको शामिल किए हुए होता है। और इसीलिए उसने इनके पीड़ितों के उन्मूलन के लिए उसने लेखन का रास्ता चुना और चूंकि ये लेखन उसके खुद के जुड़ाव से, उसके खुद खुद की अनुभूति से, उसके खुद के अनुभव से वह एक प्रामाणिकता लिए हुए होता है, उसमें एक प्रामाणिकता होती है, इसलिए सहज और ईमानदार अभिव्यक्ति उसके लिए आवश्यक हुई, वो उन्होंने की। अब चाहे उसमें लेखन का स्तर तथाकथित तौर पे जो लोग आरोप लगाते हैं कि अच्छा नहीं है, वो हो गया होगा, लेकिन इन्होंने इस बात की परवाह नहीं की और इनको एक नया पाठक वर्ग मिला जो ग्रामीण क्षेत्र का था, पिछड़े तबके का था। यदि उसके लिए उच्च वर्ग की भाषा का प्रयोग करते या उच्च स्तरीय भाषा का प्रयोग करते तो शायद इनका साहित्य दलित भावनाओं को उस तरह से प्रकट करने में सक्षम ही नहीं हो पाता।
तो दल, जब इसलिए चूँकि दलितों में शिक्षा का प्रतिशत बहुत कम है, गांव देहात में भी शिक्षा बहुत कम थी या कम है भी, तो उनके लिए, उनको समझाने के लिए, उनकी चेतना को जागृत करने के लिए उनके स्तर पर साहित्य को आना पड़ता है। और दलित साहित्य में वही किया है। तो हम कह सकते हैं कि हम साहित्य की भाषा की जो स्तर है उस पर कोई प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगा सकते, क्योंकि साहित्य लोगों के हित को लेकर के चलता है और उस हित के लिए जो चेतना जागृत करनी होती है वो चेतना जागृत करने में यदि वो सफल है तो उसकी भाषा पर कोई प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं लगाया जा सकता। हो सकता है कि कलात्मक दृष्टि से जो मानदंड स्थापित किए हुए हैं उनसे वो थोड़ा सा अलग हट गया हो। तो अलग हटने का मतलब ये नहीं होता कि वो कोई गिर गया हो स्तर, उसका गिरा नहीं है, एक नया रास्ता उसने खोज लिया है। दलित साहित्य में जो अंत, उसमें अंतर्निहित जो पीड़ा होती है वो सब उससे जुड़ा हुआ महसूस करते हैं, उन्हें उसमें अपनत्व का भाव दिखाई देता है। इसीलिए उसमें दलितों के लिए जो भाव होते हैं उसकी अभिव्यंजना बहुत अधिक सजीवता लिए हुए होती है। हम ये मानते हैं, मान सकते हैं, या ये एक सच्चा सच्चाई है कि किसी दलित की पीड़ा को गहराई से दलित ही जान सकता है, कोई दूसरा नहीं जान सकता जिसने कि उस बात की गंभीरता को, उसके कष्ट को झेला नहीं हो। इसलिए कह सकते हैं कि इसमें यदि लोग कहते हैं कि दलित का साहित्य दलित ही लिख सकता है, दलित की पीड़ा दलित ही जान सकता है, तो वो कोई गलत नहीं कहते हैं। तो अब तक लिखा गया साहित्य वह चाहे दलित द्वारा लिखा गया हो या गैर दलित द्वारा, आप यदि इसको देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि किसमें अधिक सच्चाई से उन संवेदनाओं की अभिव्यक्ति हमको दिखाई देती है। एक बात और है जो दलित साहित्य पर होने वाली चर्चाओं में अक्सर हमें बार-बार दिखाई देती है, वो है आलोचना जो की जा रही है। वो ये कहते हैं कि उस हम ये कहते हैं कि वो जो आलोचना करने वाले लोग हैं उनका जो विचार है, उनका जो दृष्टिकोण है वही परिपक्व नहीं है। और कुछ लोग ये कह सकते हैं कि उनकी हंसी उड़ाते होंगे जो ये कहते हैं कि परिपक्व नहीं है। लेकिन बौद्धिक विमर्श जब होता है तो उसको लेखन के जो आ, सवाल उठाए जाते हैं वो हम कह सकते हैं कि यदि इतिहास को इतिहास से पहले के आगे हम जाते हैं तो वो फिर और आगे तक चले जाते हैं और वर्तमान काल तक आते आते वो एक नया रूप ले लेते हैं। अब एक बात और है कि एक प्रश्न उठाया जाता है जो कि दलित साहित्यकारों द्वारा उठाया गया था कि दलित का साहित्य दलित ही लिख सकता है।
तो ये सवाल उठता है कि क्या दलित का साहित्य दलित ही लिख सकता है या दलित की पीड़ा को सिर्फ़ दलित ही व्यक्त कर सकता है? अब इस बारे में रविंद्र जी त्रिपाठी नाम के एक विद्वान हुए हैं, तो वो इस बारे में कहते हैं कि दलितों के बारे में लिखने के लिए दलित होना कतई ज़रूरी नहीं है और कोई भी साहित्यकार लिख सकता है। वो कहते हैं कि ये निष्कर्ष सही नहीं है। और फिर उदाहरण देते हैं जो महिला लेखन चला था यूरोप में, भारत में तो बाद में आया है, यूरोप में चला था, तो शुरू में कहा गया था कि महिलाओं के लेखन का कोई स्तर नहीं है और महिला लेखन के लिए, महिला विमर्श के लिए, उन पर लिखा जाने के लिए साहित्यकार का महिला होना जरूरी नहीं है। लेकिन धीरे धीरे वहाँ भी लोगों ने ये मान लिया कि नहीं, महिलाएँ जो लेखिका हुई हैं और उन्होंने महिलाओं पर जो लिखा है वह उन लेखकों की तुलना में अधिक यथार्थ बताता है जो कि पुरुष लेखकों द्वारा लिखा गया है। तो साहित्य की भाषा पर जब सवाल उठाते हैं तो जो ये कहते हैं कि दलित साहित्य लिखने के लिए दलित लेखक होना जरूरी नहीं है, वो लोग असल में दलित साहित्य या किसी भी साहित्य को लिखे जाने पर ही या लिखे जाने के कारणों पर ही प्रश्न लगा देते हैं या उसको नज़रअंदाज कर देते हैं। साहित्य कई वजहों से लिखा जा सकता है, कई कारणों से लिखा जा सकता है और ये ज़रूरी नहीं कि अब तक जिन कारणों से ये हमारा साहित्य लिखा गया आज भी वही कारण हो साहित्य लिखने के। इसलिए कारण बदलते हैं, कारण बदलते हैं तो साहित्य का स्वरूप भी बदलता है, उसकी भाषा भी बदलती है, उसके बिंब भी बदलते हैं, उसका प्रतीक भी बदलते हैं। आगे जब है अरुण प्रभा मुखर्जी इस बारे में लिखती हैं कि पाठक जब जातीय, वर्गीय, वंश और लिंग के आधार पर विभेदित होता है तब सौंदर्य पर गुणवत्ता से कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि वह लेखक अर्थात दलित लेखक मुझे उस दुनिया के सच को बताता है जिसमें मैं रहती हूँ। वो कल्पना लोक में नहीं ले जाता, या बात को बहुत अच्छा बना के बताने की कोशिश नहीं करता। जो है, जैसा है, जिस स्थिति में है, वो चीज़ वो हमारे सामने सीधी सीधी लाता है। और ये नहीं कह सकते कि उसके साहित्य में भाषा की जटिलता नहीं है। निश्चित रूप से उन्होंने भी जो पुराने हमारे मानदंड रहे हैं, उसमें जो बिंब रहे हैं, जो प्रतीक रहे हैं, जो भाषा की विशेषता रही है, उन्होंने लिए हैं। पुराने मिथक भी उन्होंने लिए हैं पुराणों से, पुराने जो हमारे साहित्य हैं उनसे। और साथ साथ वैसा का वैसा नहीं रखते, उसमें परिवर्तन किया है। और उस परिवर्तन को उस समाज की चेतना को जागृत करने के लिए जिस रूप में काम में लिया जा सकता था, उस रूप में परिवर्तित करके उसको लिया है। तो दलित का आक्रोश की जो भाषा है, उसकी अभिव्यंजना जो है, वो हमेशा अर्थपूर्ण होती है और अपने जो उसके सामाजिक संदर्भ होते हैं, उनकी अभिव्यक्ति का एक आह्वान इस भाषा में मिलता है। तो हम ये कह सकते हैं कि दलित साहित्य में एक परिवर्तन की छटपटाहट है, उसमें अंतर संबंधों की ऊर्जा है जो उस ऊर्जा को अपने भीतर छिपाए हुए है और दलित साहित्यकार अपनी इसी भाषा के माध्यम से सामाजिक यथार्थ के प्रति संवेदनशील भी है और सजग भी है और अपने उस समाज की चेतना को आगे ले जाने का प्रयास भी करता होता है। तो इसकी भाषा पे हम सिर्फ कलात्मक दृष्टि से कुछ अलग होने के कारण प्रश्नवाचक चिन्ह जो लगाते हैं हमारे विश्लेषक या विचारक, वो सही नहीं है। अब आते हैं दलित साहित्य में बिंब है, प्रतीक है या मिथक है। निश्चित रूप से हम जानते हैं कि दलित साहित्य जो उनका दमन हुआ, उनका जो शोषण हुआ, उनका जो उत्पीड़न हुआ, उसके विरोध में आक्रोश के फलस्वरूप आया है और वह उस सामाजिक यथार्थ को ही प्रस्तुत करता है, अर्थात उस शोषण को प्रतीक प्रस्तुत करता है। तो बिंब भी उसमें वैसे ही मिलेंगे, चाहे बिंबों का प्रयोग करे, चाहे प्रतीकों का प्रयोग करे, चाहे मिथकों का प्रयोग किए। सैलाब नाम की एक कविता है जो शायद कर्मशील भारती द्वारा लिखी गई है। उन्होंने जो पूर्ण पूर्व का जो सामंती समाज था, अर्थात जो शोषक समाज था, उसकी ऐतिहासिकता, सामाजिकता, सांस्कृतिक प्रवृत्ति को सहज रूप से लेकर के उसकी जो कमियाँ हैं उसकी तरफ इंगित किया है और प्रतीक जो लिया है उन्होंने एक मगरमच्छ को लिया है। कैसे? समूचा शिकार निगलने के बाद खूंखार व मक्कार घड़ियाल जल से निकलकर किनारों पर बैठा, आहार का रसास्वादन बड़े मजे से, बड़े मजे से आराम से लेता है। अब देखिए, शोषक समाज की तुलना मगरमच्छ से की है जो शोषण करके आराम से बैठा है और मौज मस्ती कर रहा है। और इसी तरह से इन्होंने और भी प्रतीकों का प्रयोग किया है, जैसे पेड़ों का कर लिया, भेड़ियों का कर लिया, सुअरों का कर लिया, लोकतंत्र का कर लिया, शोषण का कर लिया, कुत्तों का कर लिया। ये जो है शब्द जो है दमन, शोषण और दमन इत्यादि जो है गुलामी के प्रतीक हैं और सामाजिक जीवन में जो अमानुषिकता आ जाती है, अमानवीयता आ जाती है, उसके प्रतीक हैं और उनका ये प्रयोग भी करते हैं ताकि जो सामाजिक विद्रूपताएं हैं समाज की उनको प्रकट किया जा सके। यदि इस तरह के मिथकों का, बिंबों का, प्रतीकों का प्रयोग नहीं किया जाएगा तो वो करना संभव नहीं होगा। केदारनाथ सिंह जी एक जगह कहते हैं कि प्राचीन काव्य में जो स्थान चरित्रों का हुआ करता था या चरित्र का होता था, वही कवि आधुनिक कविता या मान लीजिए दलित कविता में कह सकते हैं बिंब का, उस वह स्थान जो है बिंब अर्थात इमेज ने ले लिया है। दलित कविता में जो है दलित साहित्य की त्रासदी और उसके यथार्थ को व्यक्त किया जाता है। और उस समाज में जो अंधेरा है, उसके परिवेश के आसपास जो गंदगी है, उस गंदगी की सड़ांध है, वो जो सीलन भरे मकानों में वो रहते हैं, उसमें जिंदगी एक प्रकार से सिसकती रहती है, सड़ती रहती है, उसके यथार्थ को इन लेखकों द्वारा अभिव्यक्त किया जाता है। एक कुछ दो पंक्तियों के माध्यम से बताना चाहूंगा। धूल जो सैकड़ों वर्षों से जम रही है परत दर परत, फेफड़ों में रामेश्वरी के रंग रही है श्वास नली को, चिमनी सा कारखाने से उठते धुएं सा। तो अब देखिए हमारे समाज की जो कलुषता है वो इन्होंने एक प्रतीक रूप में रामेश्वरी नाम दे दिया है, अर्थात संपूर्ण दलित समाज को उसी तरह से कलुषित कर रही है। शायद ये ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा लिखी गई कविता है।
और इसके साथ साथ दलित कविताओं में राजनीतिक बिंब भी प्रयुक्त किए गए, क्योंकि किसी भी समाज में यदि चेतना लानी है और उस चेतना के फलस्वरूप समाज को आगे बढ़ाना है तो राजनीतिक चेतना का आगे आना जरूरी है। तो उसके बिंब भी जो हैं हमको इन कविताओं में, इस साहित्य में मिल जाता है। और इसके साथ साथ जो मिथक इन्होंने लिए, उनसे जो बिंब बनाए, वो भी इन्होंने हमारे सामने किए। दलित कवियों ने जैसे पुराने जो हमारे पुराण इत्यादि थे या पुराने जो हमारे धार्मिक ग्रंथ थे, उनसे भी इन्होंने लिया है। जैसे कर्ण को इन्होंने चुना, एकलव्य को इन्होंने चुना, शंबूक को इन्होंने चुना। तो क्यों चुना? क्योंकि ये शोषित का प्रतीक है। और दलित जीवन या दलित के जीवन की जो विसंगतियां हैं और जो विषमताएं उनके साथ है, उनको ये पूरी तरह से प्रकट करते हैं और उन सामाजिक संदर्भों को, उन विसंगतियों को ये रेखांकित भी करते हैं। एक कविता में, शंबूक तुम्हारा रक्त जमीन के अंदर, शंबूक तुम्हारा रक्त जमीन के अंदर समा गया, जो किसी भी दिन फूट कर बाहर आएगा ज्वालामुखी बनकर। तो यहाँ हम देखते हैं कि महाभारत के जो प्रतीक थे उनको भी इन्होंने उभारा है। उनका जो जीवन था, एक दाहक जीवन था, जलता हुआ जीवन था, वो इन्होंने हमारे सामने इन पात्रों के माध्यम से उभारा है। और ये बताते हुए इस बात को स्पष्ट किया कि जब भारतीय साहित्य में, हिंदू दर्शन में ये कहा जाता है कि खाली मनुष्य मात्र ही समान नहीं है या खाली मनुष्य मात्र ही आत्मा का अंश नहीं है, बल्कि दुनिया का प्रत्येक जीव आत्मा का अंश है, तो वहां ये दलित साहित्य सवाल उठाता है कि जब हर जीव, पशु, पक्षी, कीड़ा मकोड़ा जब ईश्वर का अंश है, तो फिर ये दलित बराबर क्यों नहीं है, ये ईश्वर का अंश कैसे नहीं है? तो कई जगह इन दलितों ने चूहड़े या डोम आदि शब्दों का प्रयोग करते हुए अपनी बात को रखने की कोशिश करते हैं कि फिर इनको अलग क्यों मानते हैं। जब जन्म की या मुक्ति की बात होती है तो मुक्ति इनको क्यों नहीं मिलती, या आप इस बात से क्यों डरते हैं कि अगले जन्म में आपकी आत्मा को, हम मानते हैं कि आत्मा अजर अमर होती है और वो फिर से जन्म लेती है, तो जन्म लेते हुए वो किसी कीड़े मकोड़े में न चली जाए या किसी डोम और चूड़े में न चली जाए, उस घर में पैदा न हो जाए।
तो नहीं होने का कारण है कि उनकी स्थिति खराब है, और वो खराब क्यों है? वो सामाजिक विषमताओं के कारण है। ये बात बार बार दलित साहित्य में उठाई जाती रही है। और एक प्रश्न और जो है रमणिका गुप्ता जैसे जो विचारक हैं वो रखते हैं कि प्राचीन भारतीय साहित्य में या इनके पूर्व के जो दलित साहित्य है उससे पूर्व के साहित्य में एक बासीपन सा आ गया था, वही बिंब, वही प्रतीक, वही विषय। तो इन्होंने उसको बदलाव ला करके उसके बासीपन को या उस साहित्य के लिजलिजेपन को साहित्य से दूर किया। और ये जो साहित्य है, दलित का साहित्य है, वो प्रत्यक्ष यथार्थ से युक्त माना है और ये माना है कि इसी कारण से ये जीवंत है, मृत साहित्य नहीं है बल्कि जीवंत साहित्य है। और उस उन्हीं लोगों को अपने साहित्य में पात्रों के रूप में स्त्री, उन स्त्री पुरुषों को अपने साहित्य में स्थान देता है जो कि इस तरह को, इस तरह की परिस्थितियों को भुगतते हैं और उनसे बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। और इस प्रकार से इन चीज़ों में गुथती हुई, इन चीज़ों से उलझती हुई और बदलते हुए मूल्यों को अपने साथ जोड़ती हुई ये जो संक्रामक दौर की जो सामंती शानो शौकत थी, उसमें जो जातीय वरिष्ठता हुआ करती थी कि भाई फलां जाति ऊंची है, फलां जाति नीची है, और वंशवादी जो कुलीनता इत्यादि की चर्चाएं की जाती थी और धार्मिक कूप मंडिता जो है उस पर चर्चा की जाती थी, सामाजिक उज्जड़ता और राजनीतिक आश्वासनों के लुभावने मिथक जो पैदा हुए, उन सब के बीच से दलित साहित्य जो है अपना स्थान खोजता हुआ आगे बढ़ता रहा है। अब जो पंचायती राज शब्द का प्रयोग कई जगह किया जाता है, मैं ये मानता हूँ कि पंचायती राज नहीं बल्कि ये जो खाप पंचायतें इत्यादि होती है या ग्राम गांव में कुछ लोगों की अधिक चलती है तो उसको हम पंच कहते हैं, उनके द्वारा जो बैठाई गई बात है वो पंचायत कहलाती है, बट बैठाई गई समिति पंचायत कहलाती है। जो हमारा पंचायती राज है वो नहीं। तो ये जो है इसको भी ये लोग नकार देते हैं। ये कहते हैं कि दलितों के खिलाफ एक तरह का षड्यंत्र होता है, कहते हैं ना समाज के बाहर कर दिया, पंचायत के बाहर कर दिया, उन चीज़ों की इन्होंने खिलाफत की है। और अंबेडकर ने भी गांवों को जाति भेद के कारखाने कहा।
जातिवाद गाँव में जितना फैला है, जितने घृणित रूप में हमारे सामने आज आ रहा है, वो शायद शहरों में नहीं है, लेकिन गाँव में है और आज भी विद्यमान है। हालाँकि काफ़ी हद तक इसका जो जंजाल है वो कमज़ोर पड़ चुका है। तो इसी के साथ हम कह सकते हैं कि दलित साहित्य जो आया है, वो अपनी कमियों के बावजूद, अपनी उन कमियों से ज़्यादा अपनी उन विशेषताओं के कारण आज आगे की तरफ़ बढ़ता जा रहा है, जो कि दलित चेतना को ऊपर से ऊपर ले जाता जा रहा है और उस विषमता को जो कि समाज में हमारे पूर्व में रही है, उससे संघर्ष करते हुए उससे मुक्ति की कोशिश करता जा रहा है और साहित्य को समाज के साथ जोड़ा है, जो कि पहले इतना जुड़ाव नहीं था। इसी के साथ आज की मैं जो दलित विमर्श है उस पर अपनी चर्चा को समाप्त करता हूँ। अगले व्याख्यान में हम एक नया विषय, नया टॉपिक शुरू करेंगे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।